Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही खूबसूरत बचे हुए ऊन का ये थंब सॉक्स लेकर आई हूँ। ये बहुत ही प्यारा है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा है। देखिए, देखने में जितनी खूबसूरत है फ्रेंड्स, बनाने में उतना ही इजी है। ये देखिए पूरा फुल साइज़ का है। ये सिक्स से सेवन नंबर के लिए मैंने बनाया हुआ है। काफ़ी स्ट्रेसफुल भी है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए मैंने दो रंगों का अलग अलग बना के दिखा रही हूँ मैं आप लोग को। एक पर्पल कलर है, एक ब्लू कलर का है। तो यहाँ पे बचे हुए ऊन का मैंने बनाया हुआ है। बहुत ही खूबसूरत है फ्रेंड्स, आप इसे कहीं भी पहन सकते हैं। नंबर की नीडल्स यूज की है और इसमें मैंने देखिए थ्री कलर्स लगाया हुआ है। इसमें भी मैंने वन टू थ्री, इसमें मैंने फोर कलर यूज किया है। एक तो ये पर्पल कलर है एंड ब्लैक और orange, red and white colour. ये मैंने सारे कलर यूज किए। ये मेरे ऊन बचे हुए थे फ्रेंड, तो मैंने सोचा सॉक्स बना लूँ एक। ये देखिए, आप कोई भी कलर, जितने भी कलर बचे हों आप आराम से बना सकते हैं। और ये सॉक्स बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे 45 फंदे से स्टार्ट किया था और ये मैंने बॉर्डर बनाया हुआ है, जो कि मैंने वीडियो में अपने बताया ही है आप लोग को बनाना, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। बहुत इजी बॉर्डर है। उसके बाद फ्रेंड मैंने ये देखिए ऑरेंज कलर, उसके बाद ब्लैक, फिर रेड एंड वाइट, फिर ऐसे ही प्रोसेस ये चलता गया। ये मैंने पाँच नंबर के लिए बना रही हूँ फ्रेंड। इसमें मैं देखिए one two three four five six, six design मैंने ये डाले हुए हैं, जो कि मैंने फाइव डिज़ाइन यहाँ पे डाल लिया है। एक आपको दिखाने के लिए मैंने एक और डालनी है, वो मैं आपको बता रही हूँ। देखिए अब ऑरेंज से डिज़ाइन हमारी बनेगी। इसके लिए देखिए हमने क्या करना है फ्रेंड, एक तो हमने सिंपल ऑरेंज से निट कर लेना है। देखिए एक हमने सिंपल ऑरेंज से निट करना है और एक हमने ये स्लिप करना है, यानी एक हमने ऑरेंज कलर से बुनना है और एक सेम एज ऐसे ही उतार लेना है। फिर हमने एक निट करना है और एक स्लिप करना है। फिर हमने यानी एक हमने बुनना है और एक स्लिप करना है। ऐसे ही करते हुए हमें देखिए एक बुनना है, एक स्लिप करना है। ये देखिए यानी एक निट करनी है और एक स्लिप करना है।
आप दो कलर का कोई भी डिज़ाइन यहाँ पे डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है फ्रेंड, लेकिन मुझे ये डिज़ाइन बहुत प्यारी लगती है सॉक्स में तो मैं यही डिज़ाइन डालती हूँ। और भी डिज़ाइन मैंने बनाई हुई है ऐसे वाले सॉक्स में, लेकिन जैसे ये मैं, मुझे ज़्यादा बहुत ही प्यारी लगती है। देखिए ये एज लाइक जैसे पर्ल वाली डिज़ाइन लगती है, वैसे ये डिज़ाइन बनकर आती है। देखिए ऐसे ही आपने करते हुए एक निट एंड एक स्लीव, यानी एक बुनना है, एक सेम है जैसे उतार लेना है, उसको हमने निट नहीं करना है। देखिए फिर हम यहाँ पे एक निट करेंगे और एक स्लिप करेंगे। ये देखिए हम बीच में पहुँच गए फ्रेंड। आप जब स्टार्टिंग बनाएंगे, आपने 45 फंदा लिया है, यानी यहाँ पे आप जब बीच में पहुँचेंगे तो एक फंदे का हमने सात फंदे करना है। तो यही प्रोसेस हमें करना है। अब देखिए हम यहाँ पे बीच में पहुँच गए। अगर आपको समझ में ना आए फ्रेंड तो आप जब भी नीटिंग करें तो एक का साथ हुआ है, यानी हाफ के ऊपर ये बीच में एकदम ये डिज़ाइन बनती हुई जाएगी। आप डिज़ाइन बीच में ही बनाए फ्रेंड, नहीं तो ये हमारा ये जो है ये सही शेप बनकर नहीं आएगा सॉक्स का। ये देखिए अब मैं एकदम बीच में इसके आ गई हूँ डिज़ाइन के। तो यहाँ पे हमारा ये ऑरेंज कलर से एक में सात फंदे बनेंगे। वो हमने कैसे बनाना है देखिए, एक फंदे हमने निट किया, फिर धागे को आगे लाए, फिर एक इसमें निट, फिर धागे को पीछे ले गए, फिर देखिए थ्री हो गए हमारे, four, five and six and last seven. ये देखिए हमारे सात फंदे यानी बन गए हैं। एक फंदे में हमने यहाँ पे सात फंदे निट किया है। एक बार उनको आगे ले जाना है और एक बार पीछे, बस आपने ऐसे सिंपल करना है। फिर इसके बगल में हमने सेम एज देखिए ऐसे स्लिप कर लेना है और एक फंदे को हमने निट करना है। बस यही हमने कंटिन्यू करना है। बहुत ही इजी है फ्रेंड और बहुत ही प्यारा लगता है ये पहनने पे। आप इसको दो कलर में भी बना सकते हैं और मल्टी कलर में भी बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसमें। आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मल्टी कलर में ज़्यादा बन, बनता है तो अच्छा लगता है। अगर आप अपने लिए बना रहे हो तो दो कलर में आप बनाओ। एक स्लिप एक नीट, ऐसे ही करते हुए देखिए हमने पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है।
ये देखिए, ये हमने पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट कर लिया। बैक साइड से हमने क्या करना है, देखिए बैक साइड से हमने क्या करना है फ्रेंड, बैक साइड से हमने जो फंदे हमने निट किए हैं उनको निट करना है बैक साइड से, और जो फंदे हमने स्लिप किया है उसको हमने स्लिप करना है। सेम बस ऐसे ही करना है और इसमें कुछ नहीं करना है। ये देखिए हमने नॉर्मल सा इसको स्लिप कर लेंगे, फिर उनको हम ऐसे ले जाएंगे और बैक साइड से हमने फंदे को सीधा सीधा ही निट करना है, ये भी केयर करें आप। देखिए हम सीधे की साइड ही निट कर रहे हैं। फिर ऊन को पीछे लाएंगे और इसको स्लिप कर लेंगे, ऊन को आगे ले गए, ऐसे करके हमने ये देखिए स्लिप किया, फिर ऊन पीछे ले गए, इसको निट किया, स्लिप किया, ऊन पीछे ले गए, इसको बुना, ऊन इधर आगे ले आए, इसको उतारा, फिर ऊन पीछे ले गए, इसको निट किया, फिर ऊन को आगे हम ले आएंगे, फिर इसको स्लिप करेंगे, ऊन को पीछे ले गए, इसको निट किया, फिर ऊन को हम आगे ले आएंगे, इसको स्लिप करेंगे और फिर इसको निट किया। ऐसे ही करके हमने यहाँ तक कंप्लीट करना है फ्रेंड। फिर मैं बताती हूँ क्या होगा आगे। ये देखिए हम यहाँ तक पहुँच गए हैं फ्रेंड बीच में। अब हमने क्या करना है, देखिए ये जो हमने एक का साथ बनाया है इनको सारे को हमने सीधा सीधा निट कर लेना है। देखिए हमने ये सीधा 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 तो सारे ही हमने निट करने हैं, लेकिन इनको भी हमने सिंपल से सारे सात फंदे को हमने सीधे सीधे निट कर लेना है। देखिए हमने ये निट कर लिया, फिर आगे ऊन करके इसको स्लिप करेंगे, फिर पीछे ऊन करके इसको बुनेंगे। ऐसे ही करके हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लेना है फ्रेंड। ये देखिए हमने ये पूरा निट करके कंप्लीट कर लिया रॉन्ग साइड से। अब हमने क्या करना है, देखिए इसमें मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए हमने अब सिंपल चार चार सिलाइयों की ये सिंपल बुननी, यानी दो उल्टा और दो सीधे सिलाई की। ये चार सिलाई रेड वाला का बुना हुआ है और चार सिलाई इसका। तो यहाँ पे इसके बाद हमने क्या करना है, सिंपल ही मैं ब्लैक और पर्पल कलर का चार चार सिलाई निट करके आपको दिखा रही हूँ सिंपल। अब डिज़ाइन हमारा ये बनना क्लोज हो जाएगा, डिज़ाइन ये बनना हमारा क्लोज हो जाएगा। उसके बाद हमने ये निट करके फिर आगे दिखा रही हूँ क्या करना है फ्रेंड। ये देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है इतनी रो कम बुनकर, चार सिलाई पर्पल का और चार सिलाई ब्लैक का बुनकर कंप्लीट किया। उसके बाद हमने क्या करना है फ्रेंड, हाफ हाफ कर लेना है। जैसे मेरा यहाँ पे total forty sorry eighty four फंदे थे, तो मैंने फोर्टी टू इस पे और फोर्टी टू इस पे, मतलब हाफ हाफ कर लेना। हाफ करने के बाद आपने क्या करना है, ये देखिए one two three four five six seven eight, ये टेन हमारी लाइन है, यानी ट्वेंटी हमने सिलाई बुनने होते हैं। दस लाइन है यानी हमने बीस सिलाई बुननी होती है।
ये आपने केयर करना है, गाटर स्टिच ही बनेगी, या तो आप दोनों साइड से उल्टा उल्टा निट करें या तो आपने दोनों साइड से सीधा सीधा निट करना है। सेम यही करना है और गाटर स्टिच ही बनेगी। ये देखिए मैंने एकदम यूनिक सा बनाया है। एक साइड तो मैंने ये कलरफुल जितने कलर इसमें लगाए हैं वो कलर लगा दिया और एक साइड तो मैंने ये सिंपल बनाया। आपकी मर्ज़ी, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहें तो दोनों के साइड सिंपल बना सकते हैं या आप चाहें तो दोनों साइड डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन मैंने ये एक साइड में ये कलरफुल किया है और एक साइड में ये सिंपल निट किया है। सिंपल ये मतलब ऊन का निट किया हुआ है। अब ये देखिए हमने इतना इतना कर लिया, उसके बाद हमने यहीं से टर्न कर लेना है सिलाई को और ये वाला हम टर्न कर लेंगे सिलाई को तो ये वाला पोर्शन हमारा पहले बनेगा। हमने यानी बीस सिलाई इसको निट करना है। बीस सिलाई हमने गाटर स्टिच निट करनी है। तो मैं देखो दोनों साइड से सीधा सीधा ही निट करूँगी और दोनों साइड से सीधा सीधा निट करने पे हमारा ये गाटर स्टिच यानी उल्टा उल्टा बन जाता है। ये देखिए, और हमने इसको ट्वेंटी सिलाई निट करना है। गिन गिन कर आपने काउंट करके ट्वेंटी सिलाई यानी बीस सिलाई हमने गिन कर बुनना होता है। उसके बाद आपने क्या करना होता है, देखिए। आपने ऐसे ये निट करना है। ये देखिए फ्रेंड, हम निट करके एक सिलाई कंप्लीट कर ली है। ऐसे ही हमने एक कल, एक सिलाई नहीं, मैंने दो सिलाई निट किया, यानी एक उल्टा और एक सीधा। ऐसे अभी हमने अट्ठारह सिलाई निट करनी है। ये देखिए हमने ऐसे अट्ठारह सिलाई निट कर लेंगे। उसके बाद देखिए फिर हम आपको बताएंगे कि आगे क्या करना है। इसके सेकंड पार्ट में मैं इसका बताऊंगी फ्रेंड, ज़रूर आप वो भी वीडियो वॉच करें, तभी आपको समझ में आएगा। और बहुत इजी है, बहुत जल्दी भी बनता है फ्रेंड और बहुत यूनिक भी है। ये देखिए हमने यहाँ तक बना लिया है, बस इतना हमने ये निट करना है। पहले हमने एक इतना पूरा निट करते जाएंगे यहाँ तक, यानी बीस सिलाई। फिर उसके बाद उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद मैं सेकंड पार्ट में बताऊंगी, ऐसे आपको नहीं समझ में आएगा तो आपने इतना नीट कर लेना है बीस सिलाई तक। उसके बाद आपको मैं दोबारा बताऊंगी। अगर फ्रेंड मेरी वीडियो आप लोग को ये अच्छी लगी तो ज़रूर शेयर लाइक करना ना भूलें और नए हो तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.